मैं योगेश्वार आपके लिए लेकर आया हूँ 90 स्क्वेर यार्ड यानि कि 90 गज में बना हुआ यह लग्जूरियस 30 के फ्लैट फुली फर्निज्ड यह 30 के फ्लैट आपको मिलता है दोस्तों दौर का मोड मैट्र स्टेशन से सिर्फ वाकिंग डिस्टेंस पर फ्रंट साइ दोस्तों इस त्री वीडियो मेंट तक चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसका एक कम्प्लीट टूर और मैं आपको सबसे पहले करूंगा यह डाइनिंग रूम डाइनिंग रूम लिविंग रूम जिसे हम बोलते हैं में रूम जान देखें हैं लिवींग के साथ मुल जाते हैं। इसके बाद यहां से आपके इंटर्इंस यह में गेत हैं आपके प्लेट के इंडर के एंटरी होती है तो बहार मिल जाते है और लिप लिपको मिल जा दोस्तों आप यहां देखी चाओद का सफा लगा चाइप को डिखाया हूए है प्रोपर वाल को डिजाइन किया गया है इस पर यहां पर देखिए यह यह लगाई गई है इसको ब्यूटिफुल बनाने के लिए दोस्तों पर आपको दिखा था हूं किचन आप देख सकते हैं दोस्तों यह देखिए नब्ब्य गजस के इसाफ से बहुत ही अच्छे प्लाइ रख सकते हैं और देखिए यहां आपको यह मिल जाता है आपको हब रखने का प्रोविजन और उसके उपर कैफ की एक चिमनी इस्टॉल करके दी जा रही है यह सेंसर चिमनी है जो की हाथ के इशारे से काम करती है दोस्तों उसके बाद आपको मिल जाते हैं आपका वाचिंग या बर्दन साफ करने की जगह हैं आपको लगा कर दी जाती है सेनिटरी आइटम जितने भी आप देख रहे हैं यह सारे के सारे वैंटेज के लगाए के हैं बैस्ट क्वालिटी होती है किसी तरह का कॉमेंट में जरूर बताएगा हमें और वीडियो को भी लाइक कर आपको काफी बड़ी साइस का लागा कर दिया जाता है जैसे आप वाश्रूम से नहा कर भाहर निकलेंगे तो यहां आपने आपको रेडी कर सकते हैं दोस्तों अब देखिए यह बेहदी शांदार लग्जरी फील देने वाला यह वाश्रूम है मैं गैरेंटे के साथ कह सकत उसके बाद आप देखिए यह आपको शावर सेक्शन मिल जाता है यहां पे और यहां आपको एक वैनिटी मिल जाती है टेबल टॉप वाश्मेशन के साथ और एक डिजिटल लुकिंग वीरर यहां पर भी आपको लगा कर दिया जा रहा है जिसे आप यहां से चेंज कर सकते यहां से और सकते हैं यहां से और सकते हैं यहां से आपको वाश्रोम कैसा लगा कोमेंट करके जरूर बताएए वीडियो को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब करने के लिए अच्छा लगे दोस्तों अब मैं आपको बैक साइड का यह बैडरूम दिखा देता हूं जिसमें अब देखिए प्रॉपर बड़े साइज की आपको बॉर्डरोम बिल जाती है स्लाइडिंग बॉर्डरोब यहां पर दीखिए राइट वैलू प्रॉपरडीज कभी अपने क्लाइंट को निराश नहीं करते हैं बहुत अच्छी तरीके से अम फ्लैट्स को रैडी करने की को बाकि दो बैडरोम आपको बालकनी के साथ मिलने वाले बड़े साइज के बैडरोम है यहां अपको लेडी पैनल मिल जाता है काफी बड़े साइस का और इधर आप देखे एक ड्रेसिंग टेबल बनाये गया है यहां पर आप अपने ऑफिस के लिए रेडी हो सकते हैं पिर बना गई है काफी बड़े साइस की इसमें किया गया काम आपको काफी पसंद आएगा जो क्वालिटी है बुडन की चाहिए इंटीर में किसी भी तरह का जो भी काम किया गया कोई को नहीं मिलेगा तीनों ही बैडरूम के अंदर आपको लेडी पैनल मिल जाते हैं यहां पर आपको लेडी पैनल लगा कर दिया गया है दोस्तों सभी सैनिट्री आइटम जितने भी है ब्रेंड इसमें लगाए गये हैं दोस्तों शॉकिट ब्रेंड आपको मिल जाते हैं साथ में आप देखेंगे तो सीलिंग डिजाइन काफी खुबसूरत बनाए गये हैं जैसा कि मै अच्छा लुक भीडी तो बैड़न जाता है इस में बहुता है प्रोपर स्पेस मिल जाता है इसमें भी आपको बडे साइस टेबल मिल जाता है साथ में यहां पर मिल जाता है तीनों ही बैडरूम के इंदर डेसिंग टेबल आपको मिल रहा है दोस्तों दो बैडरूम के आगे लगा गया अब देखिए यह आप देख सकते हैं चाहूंगा कि एक बार इसको दिखा दिया जाए से वही काम इसी तरह का काम इसमें भी किया ग आपने वीडियो में देखा दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी यह थ्रीविश के लगा कोमेंट करके जरूर बताइए कि किस तरह की प्रॉपर्टी अब सर्च कर रहे हैं कोशिश करेंगे कि आपके बजट में आपके चॉइस की प्रॉपर्टी हम आप तक पहुंचा सके हमा जैसा कि मैं पहले भी बता चुक हूं रिजिस्टर प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी नाइंटी परसेंट तक लोन इस प्रॉपर्टी पर मिल जाएगा यानि कि इसकी वैलू का तैन परसेंट आप देकर इस प्रॉपर्टी को बुक कर सकते हैं ब्याना एग्रिमेंट बनवा स झाल झाल